दोस्तों, क्या आज भी आप कंप्यूटर में काम करते हुए माउस का यूज़ करते हो? क्या आप जानते हो कि शॉर्टकट कीज का यूज़ कैसे होता है? नहीं जानते तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में जान जाओगे क्या होती है शॉर्टकट कीज, कैसे आप शॉर्टकट कीज का यूज़ करते हो। फ्रेंड्स आज हम पढ़ने जा रहे हैं MS Word shortcut keys. तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फ्रेंड्स हमारी पहली शॉर्टकट कीज है कंट्रोल प्लस ए। इस वीडियो में मैं आपको ए से लेकर जेड तक की सभी शॉर्टकट कीज बताने जा रहा हूं, तो वीडियो में अंत तक बने रहे। Control plus A select all concept of the pages, जितना भी आपका डाटा है पेज में वो सारा का सारा सिलेक्ट हो जाएगा। आइए देखते हैं होता क्या है कंट्रोल प्लस ए शॉर्टकट की से। जैसे ही फ्रेंड्स मैं कंट्रोल प्लस ए प्रेस करता हूं तो आप देख सकते हैं पूरा का पूरा डाटा आपका सिलेक्ट हो गया है। देख सकते हैं सारा का सारा डाटा आपका हाईलाइट हो गया है। तो फ्रेंड्स ये मतलब है, ये काम है आपका शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस ए का। नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है वो है friends control plus B. Control plus B bold highlighted selection. जो भी आपका हाईलाइटेड डाटा है, जो भी आपका हाईलाइटेड सिलेक्शन है वो क्या हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा। हाईलाइटेड का क्या मतलब है, सिलेक्टेड डाटा से। तो चेक कर लेते हैं कंट्रोल प्लस बी से होता क्या है। जैसे ही मैं यहाँ कंट्रोल प्लस बी प्रेस करता हूँ आप देख सकते हैं पूरा का पूरा डाटा बोल्ड सिलेक्टेड है। कंट्रोल प्लस बी प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं सभी प्रकार का डाटा ये बोल्ड हो गया है। नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है दोस्तों वो है control plus backspace. Control plus backspace का काम क्या है, delete word to the left of the cursor. Delete word to the left of the cursor. आइए चेक करते हैं कैसे आपका वर्ड डिलीट होता है कंट्रोल प्लस बैक स्पेस की का यूज करने से। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मेरा कर्सर यहाँ पर रखा है ये डिलीवरी से पहले। यदि मैं यहाँ कंट्रोल प्लस बैक स्पेस की का यूज करता हूँ तो पूरा का पूरा मेरा ये दी जो वर्ड है वो डिलीट हो जाता है। जैसे ही कंट्रोल प्लस बैक स्पेस की का यूज करते हैं आपका जो पहला वर्ड है वो आपका डिलीट हो जाता है। यहाँ से जो भी वर्ड है वो सारा का सारा आपका डिलीट हो जाएगा। नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है दोस्तों वो है control plus C. Control plus C का क्या मतलब है, कॉपी सिलेक्टेड टेक्स्ट। ये तो आप जान सकते हो कि कॉपी का मतलब होता क्या है कि आपके किसी भी डाटा को जो सिलेक्ट है उसकी कॉपी करना, उसकी नकल करना, कंट्रोल प्लस सी का काम होता है। नेक्स्ट शॉर्टकट की है दोस्तों control plus D. Control plus D का मतलब है फॉन्ट डायलॉग बॉक्स के ओपन होना, फॉन्ट ऑप्शन ओपन हो जाता है। आइए ये भी चेक कर लेते हैं। जैसे ही यहाँ पर मैं कंट्रोल प्लस डी की प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये मेरा फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है।
अब आप यहाँ पर अपना फॉन्ट साइज, फॉन्ट स्टाइल, सभी प्रकार का फॉन्ट टेक्स्ट चेंज कर सकते हो, बोल्ड कर सकते हो, इटैलिक कर सकते हो, यहाँ पर उसका नमूना सैंपल भी देख सकते हो। तो फ्रेंड्स ये काम है shortcut key control plus D का। आइए चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की की ओर, वो है friends control plus del. Control plus del delete word to the right of the cursor. ये बात ध्यान रखिए, delete word to the right of the cursor. ये कंट्रोल डिलीट और कंट्रोल बैकस्पेस दोनों का काम सेम सेम ही है, डिलीट करना, लेकिन फर्क क्या है, कंट्रोल प्लस बैकस्पेस की का यूज करके आपका लेफ्ट का डाटा डिलीट होता है, जबकि डेल की का यूज करने से डाटा राइट से आपका डिलीट हो जाता है। आइए समझ लेते हैं मतलब क्या है इन दोनों कीज का। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं डिलीवरी से पहले मेरा कर्सर रखा गया है। जैसे ही मैं कंट्रोल प्लस डेल की प्रेस करता हूं तो ये डिलीवरी जो वर्ड है पूरा का पूरा डिलीट हो जाता है, जबकि कंट्रोल प्लस बैकस्पेस की का यूज करके ये इस तरह के दी इस यहाँ से लेकर का डाटा खत्म हो रहा था, डिलीट हो रहा था। मैंने प्रेस की कंट्रोल प्लस डेल की तो आप देख सकते हैं यहाँ से राइट से आपका डाटा डिलीट हो रहा है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट कीज की ओर। कंट्रोल प्लस ई का क्या मतलब होता है, अलाइन सिलेक्टेड टेक्स्ट और लाइन टू the centre. जो भी आपका सिलेक्टेड टेक्स्ट है वो सेंटर अलाइन हो जाता है। अब ये अलाइन क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, इसके रिगार्डिंग मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ। यदि आपने वो नहीं देखी तो फ्रेंड्स जाइए वीडियो को देख सकते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। कंट्रोल प्लस ई का मतलब होता है दोस्तों जो भी आपका टेक्स्ट है वो सेंटर में अलाइन हो जाएगा। Control plus and key, control plus end key का काम क्या है, move cursor to the end of the document, end of the document. Next जो शॉर्टकट की है वो है दोस्तों control plus F, open find box. बहुत ही मजेदार की है दोस्तों कंट्रोल प्लस एफ। अब होता क्या है इस कंट्रोल प्लस एफ से, आप कोई भी वर्ड, कोई भी टेक्स्ट फाइंड कर सकते हो। चलिए जांच लेते हैं कंट्रोल प्लस एफ का कमाल। अब फ्रेंड जैसे ही कंट्रोल प्लस एफ की प्रेस करता हूं तो फाइंड डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। अब इसका काम क्या है, आपके डॉक्यूमेंट में वर्ड को फाइंड करना। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूं ये ऑल्सो वर्ड, कि मेरे डॉक्यूमेंट में ऑल्सो वर्ड कहाँ लिखा है उसे फाइंड करना। तो मुझे सिंपली यहाँ पर अपना वर्ड लिखना होगा ए एल एस ओ। तो जितने भी ऑल्सो वर्ड होंगे आपके डॉक्यूमेंट में वो सभी के सभी हाईलाइट हो जाओगे। आप चेक कर सकते हो कहाँ कहाँ आपका ये ऑल्सो वर्ड लिखा हुआ है। आप देख सकते हो ऑल्सो ऑल्सो ये वर्ड आपके हाईलाइटेड हो चुके हैं। तो इस तरह से आप अपने डॉक्यूमेंट में कोई भी वर्ड फाइंड कर सकते हो, उसे देख सकते हो। Control plus G, control plus G का काम क्या है, गो टू ऑप्शन ओपन हो जाता है। टू ऑप्शन का काम क्या है, आप उससे किसी भी पर्टिकुलर पेज नंबर देकर पेज में जा सकते हो। आपके पास कंट्रोल प्लस जी से गो टू ऑप्शन ओपन होगा, पेज नंबर डालिए, एंटर करिए, किसी भी पेज में आप पहुंच जाओगे। Control plus H find and replace option इससे ओपन हो जाता है। अब फाइंड का काम क्या है वो तो मैं आपको समझा चुका हूँ। रिप्लेस से होगा क्या, रिप्लेस से आप किसी भी पर्टिकुलर वर्ड को रिप्लेस कर सकते हो किसी अन्य वर्ड से। फ्रेंड्स नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है वो है control plus home. Control plus home का क्या मतलब होता है, move cursor to the beginning of the document. अभी अभी हमने पढ़ा था control plus and key. Control plus and key करती क्या है, आपके कर्सर को सबसे लास्ट में ले जाती है, तो उसका उल्टा, उसका उल्टा करेगी कंट्रोल प्लस होम की, आपके कर्सर को आपके डॉक्यूमेंट के बिगिनिंग में सबसे पहले पहुंचा देगी। तो उम्मीद करता हूं समझ रहे होंगे, इसे बताने की ज़रूरत भी मैं नहीं समझता। Control plus I italic highlighted selection, जो भी आपका डाटा सिलेक्टेड है उससे इटैलिक कर देगी। अब इस इटैलिक का मतलब होता है दोस्तों थोड़ा सा तिरछा। आपका जो भी वर्ड है अभी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो भी मैंने लिखा है वो बिल्कुल स्ट्रेट है। यदि आप कंट्रोल प्लस ई की का यूज़ करते तो ये थोड़ा सा तिरछा हो जाता, तो वो काम है कंट्रोल प्लस ई का। नेक्स्ट शॉर्टकट की है control plus J. Control plus J का मतलब होता है जस्टिफाई पैराग्राफ अलाइन या फिर जस्टिफाई सिलेक्टेड अलाइन टेक्स्ट, ठीक है। तो जो भी, जब भी कंट्रोल प्लस जे की का यूज करोगे तो आपका डाटा जस्टिफाई होगा। जस्टिफाई का मतलब क्या है फ्रेंड्स, ये मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं जब मैंने आपको अलाइनमेंट की वीडियो बताई थी। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की की ओर, वो है friends control plus A. Control plus K का क्या मतलब होता है, insert link, insert hyperlink. Control plus K से आप हाइपरलिंक इंसर्ट कर सकते हो। हाइपरलिंक क्या होती है यदि आपको इसके बारे में समझना है तो फ्रेंड्स कमेंट करिएगा, मैं पर्टिकुलर वीडियो बना लूंगा। नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है वो है फ्रेंड्स कंट्रोल प्लस एल। अब कंट्रोल प्लस एल का काम क्या है, अलाइन सिलेक्टेड टेक्स्ट और लाइन टू दी लेफ्ट. जो भी आपका डाटा है वो लेफ्ट अलाइन हो जाएगा। क्या होगा फ्रेंड्स, आपका डाटा लेफ्ट अलाइन होगा। नेक्स्ट शॉर्टकट की की बात करें तो वो है आपकी control plus M. Control plus M का काम क्या है, indent the paragraph. Indent the paragraph. अब ये इंडेंट क्या होता है, क्या है ये इंडेंट टर्म, इसके रिगार्डिंग भी मैं वीडियो पहले बना चुका हूँ, आपको बहुत अच्छे से समझा चुका हूँ। यदि आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो फ्रेंड्स जाइए वीडियो को देखिए ताकि आपको ये indent term, left indent, right indent क्या होता है वो अच्छे से समझ में आ जाए।
नेक्स्ट शॉर्टकट की का यूज कर लेते हैं control plus N. Control plus N का मतलब होता है दोस्तों न्यू डॉक्यूमेंट को ओपन करना, अर्थात आपका जो डॉक्यूमेंट है यदि आप नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करना चाहते हो तो control plus N shortcut key का यूज करके आप कर सकते हो। नेक्स्ट शॉर्टकट की की बात करें फ्रेंड्स तो वो है control plus O. Control plus O का यूज होता है ओपन ऑप्शन। ठीक है फ्रेंड्स, आप डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हो control plus O shortcut keys का यूज करके। नेक्स्ट जो शॉर्टकट कीज है फ्रेंड्स वो है control plus P. Control plus P का क्या मतलब होता है? Open the print window. आप control plus shortcut key P का यूज करके प्रिंट ऑप्शन को ओपन कर सकते हो। प्रिंट डायलॉग बॉक्स आपका ओपन हो जाएगा control plus P shortcut keys का यूज करके। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये शॉर्टकट कीज आप अच्छे से समझ रहे होंगे। तो एक लाइक तो बनता ही है बॉस। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट कीज की ओर। Control plus Q, align selected text to the left. Left में आपका डाटा अलाइन हो जाएगा। यही काम आपका कंट्रोल प्लस एल की से भी होता था कि आपका जो डाटा है वो लेफ्ट में अलाइन। नेक्स्ट जो शॉर्टकट कीज है फ्रेंड्स कंट्रोल प्लस आर। अब ये कंट्रोल प्लस आर करती क्या है? अलाइन सिलेक्टेड टेक्स्ट और लाइन टू दी राइट. ये आपके डाटा को राइट अलाइन कर देती है। नेक्स्ट शॉर्टकट की की बात करें तो कंट्रोल प्लस एस है, इससे आपका डाटा सेव हो जाता है, आप अपने डाटा को सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की की बात करते हैं फ्रेंड्स तो control plus space. Control plus space का काम क्या है? जो भी आपका डाटा सिलेक्टेड है, जो भी डॉक्यूमेंट में डाटा सिलेक्टेड है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, यहाँ ये हाईलाइटेड का मतलब सिलेक्टेड डाटा से है। जो भी आपका डाटा सिलेक्टेड है, यदि आप कंट्रोल प्लस स्पेस की का यूज़ करते हो तो आपका जो डाटा है वो आपकी डिफ़ॉल्ट फॉन्ट में रीसेट हो जाएगा। मैं आपको करके भी बता देता हूँ। इतना डाटा अपना सिलेक्ट करता हूँ तो कंट्रोल प्लस स्पेस की का यूज़ करते ही आप देख सकते हैं इसमें चेंज हो गया है। ये आप देख सकते हैं कैलिबरी यहाँ पर फॉन्ट आ गया है, 11 इसका साइज है। तो फ्रेंड्स जो भी आपका डिफ़ॉल्ट फॉन्ट हो जाता है वो कंट्रोल प्लस स्पेस की का यूज़ करने से बन जाता है। Control plus T, control plus T का मतलब है हैंगिंग इंडेंट। नेक्स्ट शॉर्टकट की इसकी बात करें दोस्तों तो वो है control plus U. Control plus U से आपका सिलेक्टेड टेक्स्ट अंडरलाइन हो जाता है। जैसे देखा ना कि यदि कोई टेक्स्ट के नीचे लाइन लग जाए तो उसका मतलब है अंडरलाइन। अगली शॉर्टकट की इसकी बात करें तो control plus V. Control plus V का काम क्या है? पेस्ट करना। सिलेक्ट जो भी आपका कंट्रोल प्लस सी से हुआ कॉपी, अब उसकी जब कॉपी बनानी है, नकल बनानी है, तो दोस्तों उसे आपको कंट्रोल प्लस we से पेस्ट करना होगा। फॉर एग्जांपल आप कहीं एग्ज़ाम दे रहे हो, यदि आपको चीटिंग करनी है तो दोस्तों जो आप डाटा देखोगे, अपनी आंखों से देखोगे तो देखना ही काफ़ी नहीं है ना फ्रेंड्स, उसे लिखना भी पड़ता है, तो पेन से लिखोगे। देखने का काम किया कंट्रोल प्लस सी ने, लिखने का काम किया पेन ने, तो वो कहलाया कंट्रोल प्लस we. अगली शॉर्टकट कीज है दोस्तों वो है control plus W. Control plus W करती क्या है, आपके डॉक्यूमेंट को क्लोज करती है। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का यूज करके आप अपने डॉक्यूमेंट को क्लोज कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट कीज की बात करें फ्रेंड्स तो वो है control plus X. Control plus X का काम है कट सिलेक्टेड टेक्स्ट, जो भी आपका टेक्स्ट है उसे कट करना। नेक्स्ट की बात करें दोस्तों तो वो है control plus Y. Control plus Y redo the last action performed, जो भी आपने लास्ट एक्शन परफॉर्म किया उसे आप रिडू करोगे। कंट्रोल प्लस जेड की बात करें अंडू लास्ट एक्शन। फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो की shortcut keys A to Z से लेकर। Bye bye, take care.